हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी कर दा फेरिट स्टॉक में जैहिंद और आज हम बात करने वाले हैं बंदन बैंक के बारे में दोस्तों यहाँ पर यह स्टॉक जो है कंटेनूसी दोस्तों हमें डाउन जाता हुआ नजर आ रहा है यहाँ पर दोस्तों अभी कुछ लेटिस कंप्लीट इंफोर्मेशन दोस्तों इस वीडियो में लेने वाले स्टॉक के बारे में बने रही है काफी कुछ आपको जाने के लिए मिलेगा अगर अभी तक आपने मेरे चैनल स्क्राइब नहीं किया है तो उसे भी सिस्क्राइब कर लीजिए जिस्तों मैं आप लोग के ल आजाएं थोड़ा सा नीचे और यहां पर इसके वॉल्म को अगर आप देखेंगे तो आप देखें लास्ट मंद जो था दोस्तों यहां पर काफी अच्छा एक वॉल्म जनरेट होता हुआ निजर आ रहा था तकरीबन बास्ट लाग का दोस्तों एवरेज वॉल्म जनरेट पर डेय। अगर हम बात करें दोस्तों इस वाले मंद की दो देखें लास्ट वीक तकरीबन 77 लै की वॉल्म जनरेट हुए है यसट्डे़ इंकर बात करने तकरिमन 92 का वॉलम जनरेट हुआ है और श्तों आज कि कर दो 75 लाग कक का वॉल्म यहां पर जनरेट होता हुआ ह सबसे पहले हम वो देखते हैं फिर फिर पिर चार्ट को अनलाइज भी करेंगे देखे दोस्तों यहां पर लिखा हुआ कि बंधन बैंक टू इनवेस्ट इन अपर अपर जो इनके फांडर और एम्डी है चंदर सेकर घोष उन्होंने दोस्तों इसकी पूरी इंफूमेशन दी अपने 6th Foundation Day program पर दोस्तों नोने इस चीज को बताया कि as a part of Vision 2025, Bandhan Bank will invest in digital capabilities there is a need for digital transformation and improving the technology backbone so अपनी technology को दोस्तों ये और इंप्रूफ करना चाहते है इसके लिए दोस्तों ये completely digitally shift होना चाहते है अपना को transform करना चाहते है और इसलिए दोस्तों ये अच्छागासा पैसा भी यहाँ पर invest करने के बारे में सोच रहे हैं with a present business size तकरीबन 1.50 lakh crore who said the vision invested by the bank is having a well-deserved asset portfolio optimum mix of secured and unsecured asset diversified तो दोस्तों अच्छागासा business size है इनके पास में अगर आप देखे हैं 1.50 lakh crore था दोस्तों इनके पास business size है तो उस चीज़ को दोस्तों improve करने के लिए ये अपने आपको digitally transform करना चाहते हैं और इसलिए ये 25 की vision को लिखा चल रहा है और वहाँ पर दोस्तों ये completely digitally shift होना चाहते हैं तो ये completely दिखा जाए तो बंधन bank की vision को बताता है ये किस तरीके से दोस्तों ये ये जो bank है अपने आपको completely change करने के वारे में सोच रहे हैं तो हम सभी जानते हैं कि ये जो stock के particular वो क्यों नीचे गया था तो जब से वो आसाम में बाड आई थी उसके बाद इनका काफी नुकसान दोस्तों वहाँ पर हुआ था उसके बरबाई दोस्तों ये अभी तक नहीं कर पा रहा है और वहाँ पर उनको काफी बड़ा जटका रगा था उसके उसके स्टॉक प्राइज बहुत दो नीचे आ गए थे अब धी दे दोस्तों यहां पर recovery तो हो गई है लेकिंकि स्टॉक प्राइज में अभी तक दोस्तों हमें गिराबट देखने के लिए मिलती हुने जरा रही है अगर आप ध्यान से देखें दोस्तों इस स्टॉक को उसने कई बहुत सारे मेजर सपोर्ट को ब्रेकडाउन किया हुआ है और अभी रीसेंट टाइम पर कि अग दोस्तों अपने निचले इस तर पर दोस्तों अभी ये ट्रेड होता हुआ हमें नजर आ रहा है तकरीबन एक साल की का हम बात करें तो देखें अब जो तकरीबन आप बोलें तो 250 का अब दोस्तों अगर ये तूड़ गया तो आप मान कर चलें कि इस स्टॉक का फिर कहां प और सेल हो चुका है मतलब 30 पर जब कोई भी स्टॉक आता है तभी हम बोलते हैं कि ये ओवरसल हो गया है लेकिन ये स्टॉक दोस्तों अभी तकरीबन 20 की रिंज पर आ चुका है तो आप समझ के चलें कि इस स्टॉक की हालत बिलकुल भी सही नहीं लगती और जिस तेजी से दोस्तों ये गिरावट की दौर पर चल रहा है ये कोई भी बड़ी बात नहीं होगी कि 250 के लेवल को भी तोड़ दे और अगर एक बार इसने 250 के लेवल को तोड़ दिया तो दोस्तों फिर इसका ऊपर आना तो मतलब आप बहुत ही मुश्किल हो जाएगा काफी लंबे टा इस बाली बात दोस्तों यहाँ पर मंतन बैंकर लिए हो जाएगी जो कि इनके इक निवेस्टर है जिन्हों दोस्तों यहाँ पर साड़े 300 के लेवल पर बाइंग करी है अन लोगों के दोस्तों यहां पर काफी बुरा हाल हो सकता है उसर अभी तक यहा पर कोई भी आस्वी के लेवल से दोस्तों यह stock अभी 264 आचुका है दोस्तों आप मानकर चैने तकरीपन यह stock अपने आधे level पर आचुका है और अभी भी यह down जाता जा रहा है और दोस्तों इसलिए मैं आप से बोलों कि इस level पर यहाँ पर जाभी a stock था तो मैंने आपको बोला भी था लेकिन दोस्तों अभी और नीचे आ चुका है तो यहाँ पर फ्रेश बाइंग बिल्कुल भी नहीं करना है 250 का वेट करना है 250 की level पर आने के बाद अगर यह वहाँ से bounce back ले लेता है और उपर जाना चालू करता है और यहाँ पर बाइंग करेंगे और यहाँ से कच्छा सा मुनाफ़ा भी कमाएंगे अब बात यह आती है जिरोंने already यहाँ पर बाइंग करके रखी हो यह वो क्या करे तो दोस्तो आप लोगों को अभी थोड़ता अपने आपको मजबूत रखना है holding बना कर रखनी है देखें 250 का level क्या होता है वो तूटता है कि नहीं तूटता है अगर तूटता है तो मेरे ख्याल से आपको exit कर लेना चाहिए कि फिर दोस्तो फिर यह stop बहुँता नीचे आ स करना है और देखना है कि यह stock अभी bounce रहे कहां से रहता है अधिन दोस्तो आपको समझ में आ गया होगा कि बंदन में हमें कैसी strategy को लेकर चलना चाहिए अगर यह वीडियो आपको लाइक करना बिल्कूल भी ना भूले पसंदना है तो आप डिस लाइक भी कर सकते हैं यहां अधि वीडियो देखने के लिए इसको आप सिरका बहुत बहुत धन्दे बाद मिलते हैं बहुत जाले वीडियो में जाएंगे